गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम अपने चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे द लॉन्गेस्ट स्टेप। हम करने वाले हैं पेज नंबर वन ज़ीरो एट। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी हम कोई चीज़ को नापते हैं तो मेजर करते हैं तो जब हमारे पास मेजरिंग स्केल नहीं होता है तो हम उसे या तो हैंड स्पैन से नापते हैं, मैच स्टिक से नाप सकते हैं, या फिर क्यूबिट से या फुट स्पैन से नाप सकते हैं। देखिए, जैसे मैंने बताया था कि किसी भी चीज़ को ये क्या है, एक हैंड स्पैन। हम हैंड स्पैन से ऐसे करके इसको नापेंगे, जैसे वन हैंड स्पैन इसकी चौड़ाई है और ये one hand span plus four fingers और फाइव सॉरी फाइव फिंगर्स जो है इसकी लंबाई है। तो आज हम ऐसे ही page number one zero eight पे पढ़ेंगे कैट्स फ़ूड, रैट और मिल्क। देखो इस पिक्चर में आपको दिखाई दे रही है एक हट है, ये रही, एक कैट है, एक रैट है और एक मिल्क का बाउल है, ठीक है। तो अब जो है वो आपको इसमें पिक्चर में ये बताना है कि कैट का फूड क्या होगा, रैट या मिल्क। मतलब कैट किसे खाएगी, रैट को या मिल्क को। Use your fingers to find out the distance between the rat and the milk. Rat और मिल्क के बीच में आपको डिस्टेंस फाइंड करना है। देखो आप अपनी फिंगर को ऐसे रखेंगे और रैट और मिल्क के बीच में देखेंगे कितना डिस्टेंस है, वन फिंगर। तो आप यहाँ लिखेंगे one. How far is the cat from the rat. जो कैट है वो रैट से कितनी दूर है। अब आप बुक पे अपनी फिंगर रखेंगे कैट और रैट के बीच में फोर फोर फिंगर्स है ना, फोर फिंगर्स का डिस्टेंस है, तो यहाँ लिखेंगे हम four fingers. How far is the cat from the milk. अब ये देखना है कि कैट जो है वो मिल्क से कितनी दूर है। अब देखेंगे हम ऐसे ही अपनी बुक में यहाँ हाथ रखेंगे, हमारे पास कितना डिस्टेंस है मिल्क से कैट तक का, थ्री फिंगर्स। तो हम यहाँ इसमें लिखेंगे three fingers. What will the eat reach first, the rat और द मिल्क. अब बताओ कि वो सबसे पहले किसके पास जाएगी, जिसका डिस्टेंस कम होगा उसी के पास सबसे पहले पहुंचेगी ना। तो डिस्टेंस कम किसका था, मिल्क का, क्योंकि रैट से कैट का डिस्टेंस था फोर फिंगर्स और मिल्क का डिस्टेंस था थ्री फिंगर्स। तो कैट जो है मिल्क तक सबसे पहले पहुंचेगी, तो उसका फूड क्या होगा, मिल्क। आप यहाँ जो ये मिल्क लिखा है इस पे राइट का क्लिक करेंगे, ठीक है।
यहाँ तक आपको अपनी बुक में ये कंप्लीट करना है। अब देखेंगे हम पेज नंबर वन ज़ीरो नाइन, ठीक है। इसमें भी आपको क्या करना है, मेजर एंड ड्रॉ। आपको एक पिक्चर दी गई है, दिख, आपको यहाँ एक पिक्चर दिखाई दे रही है ना, उसमें ये क्या है, एक स्टोन बना हुआ है, ठीक है, और एक यहाँ पर आ, वो एक मंकी बना हुआ है और एक ये फ्लाइंग बर्ड बना हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको draw a leaf two fingers away from the stone, stone से टू फिंगर्स अवे, दो फिंगर्स दूर आपको एक लीफ बनानी है। तो यहाँ से हम दो फिंगर्स रखेंगे, यहाँ पर आपको एक लीफ बनानी है। Draw a banana five matchsticks away from the monkey. ये जो मंकी है, इस मंकी से फाइव मैच स्टिक्स दूर जो है एक बनाना बनाना है, ठीक है। Draw a kite seven fingers away from the stone. आपको स्टोन से सेवन फिंगर्स दूर एक काइट बनानी है। पहले आपने टू फिंगर्स दूर क्या बनाया था, एक लीफ, और अब उस उसी को जोड़ के सेवन फिंगर्स दूर ऐसे आप काउंट करेंगे फोर, और फिर उसके बाद थ्री फिंगर्स और काउंट करके आप यहाँ एक वो बनाएंगे काइट, ठीक है। Draw a cloud three matchsticks away from the kite. Kite से थ्री मैचस्टिक्स दूर जो है एक क्लाउड बनाना है। आप सब ये कॉपी में बनाएं, इसी बुक में पेज कंप्लीट करेंगे <clears throat> और उसकी फ़ोटो खींचकर सेंड करेंगे, ठीक है। तो आज का होम असाइनमेंट है page number one zero eight and one zero nine book में कंप्लीट करना है और उसकी फ़ोटो सेंड करनी है, ठीक है। Okay, thank you.